इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री कंवरलाल जी महावीर प्रसाद जी पाटनी, मदनगंज, किशनगढ़, राजस्थान।
राजा होने पर समाज की रक्षा में नित दान कुशल, यतिपति होने पर करुणा की सूक्ष्म जंतु जो है दुर्बल। अरहत पद पर संस्थित होके जगत के उद्धारक जो, शांतिनाथ उन मुनिवर जी को सतत नमो भवतारक जो, सतत नमो भवतारक जो।
ॐ नमः सिद्धेभ्यः। ॐ नमः सिद्धेभ्यः। ओकारं बिन्दुसंयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः। कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अरहमित्यक्षरं ब्रह्म वाचकं परमेष्ठिनः। सिद्धचक्रस्य सद्बीजं सर्वतः प्रणमाम्यहम्। देवादिदेव एक हजार आठ श्री शांतिनाथ भगवान की, परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
बोली तीर्थंकर सम दिव्य ध्वनि को बिखराने वाले परम आराध्य गुरु मुनि प्रणम्य सागर जी चंद सागर जी महाराज की।
आज भी अनेक बच्चे हिस्ट्री में बी ए एम ए करते हैं, और एम ए अगर आप लोग हिस्ट्री में करते हैं तो उन हिस्ट्री में एम ए किए हुए बच्चों से मैं कहना चाहता हूं कि वो हिस्ट्री में पी एच डी करें और पी एच डी का विषय बनाएं कि इतिहास अतीत काल में दिगंबरत्व। ये पी एच डी के विषय होने चाहिए। प्राग ऐतिहासिक काल में तीर्थंकरों का अस्तित्व, ये सिद्ध करने के लिए अगर ये बच्चे कुछ पी एच डी वगैरह करेंगे तो कुछ ये धर्म की परंपरा आगे और शैक्षिक स्तर पर आगे बढ़ेगी। और इस तरह से अनेक जो बच्चे आजकल छोटी छोटी सी जानकारियों को हासिल करके समझने लग जाते हैं कि jain dharm कितना प्राचीन है, हमें बताओ, jain dharm से प्राचीन तो और ये है वो है, उन्हें अपने आप समझाने के लिए इस तरह की रिसर्च वर्क आवश्यक है, जिसके माध्यम से ही आज हम उन बच्चों को समझा पाएं कि jain dharm कितना प्राचीन है। तो इतना प्राचीन है जितना प्राचीन इस धरती पर कोई दुनिया का ग्रंथ है, उससे हजार गुना पहले का प्राचीनता jain dharm की सिद्ध होती है। ये कहने का साहस बच्चों बच्चों में जब तक नहीं आएगा तब तक बच्चों को जैनत्व के प्रति गर्व महसूस नहीं होगा। इसलिए आप लोगों को यह बात ध्यान में रखते हुए इतिहास को भी पढ़ना है, समझना है, आगे बढ़ना है। और इस तरह का इतिहास जब हम पढ़ते रहेंगे तो हमारे जीवन में सब तरह के मंगल घटित होते रहेंगे। हमारे ज्ञान, हमारा जो धारणा है, हमारी जो मति है, बुद्धि है, वो सब सही ढंग से ठिकाने पर लगी रहेगी और उसी के माध्यम से ये जैनत्व तो आगे बढ़ता रहेगा। इसलिए ऐसी सर्वमंगलकारी जो ये शांतिनाथ भगवान की स्तुति में अनेक अनेक ऐसे मंगल प्रसंग आ रहे हैं, जो प्रसंग आपने पहले कभी ना सुने और ना कभी हमने सुनाए, ये सब शांतिनाथ भगवान के विशुद्धि, शांतिनाथ भगवान की महिमा का ही यह प्रभाव है, जिसके माध्यम से हम उन भगवान का नाम भी लेते रहते हैं और सम्यक ज्ञान भी अर्जित करते रहते हैं। देखो काव्य नंबर सत्तासी में सर्वमंगलकारी यह भगवान शांतिनाथ की स्तुति कही गई है। क्यों है? वैनेयकेषु कृति कर्मसु पूजनासु
वैनेयकेषु कृतकर्मसु पूजनासु
चान्ते पठन्ति सुधियः खलु शांति भक्तिं
चान्ते पठन्ति सुधियः खलु शान्तिभक्तिं।
प्रत्येक विघ्न परिशांति कृते स्मरन्ति
प्रत्येक विघ्न परिशान्ति कृते स्मरन्ति।
श्री शांतिनाथ भगवन् महिमाद्भुतोस्ति।
श्री शांतिनाथ भगवन् महिमाद्भुतोऽस्ति।
कृति कर्मों में विनय कर्म में जिनवर की पूजाओं में सभी सुधी जन शांति भक्ति को पढ़ते अंत सभाओं में।
हो प्रति मंगल कृति विघ्न शांति के हेतु नित्य सुमरन करते, शांतिनाथ भगवन ही ऐसी अद्भुत महिमा है धरते।
कैसी महिमा धरते कृति कर्मों में, विनय कर्म में। ये कर्म मुनि महाराज के लिए मूलाचार आदि ग्रंथों में अनेक प्रकार के कर्म बताए जाते हैं। सुन रहे हो? जिन्हें क्रिया कर्म कहते हैं। क्या बोलते हैं आप लोग? क्रिया कर्म किसको बोलते हैं? सारा बिगाड़ तो आप ही लोगों ने किया है। धर्म के अच्छे शब्दों का बिगाड़ आपने ऐसे अशुभ कार्यों के लिए कर लिया कि अब वो शुभ शब्द भी बोलने में सोचना पड़ता है। समझ आ रहा है? क्रियाएं जो की जाती हैं मुनि महाराज के द्वारा, कौन सी क्रियाएं? भगवान की वंदना करते हैं, वंदना क्रिया कहलाती है। प्रत्याख्यान करते हैं, प्रतिक्रमण करते हैं, भक्ति करते हैं, ये सब क्या कहलाती हैं? क्रियाएं कहलाती हैं। स्वाध्याय करते हैं, अनेक प्रकार के योग आदि को धारण करते हैं, ये सब क्या कहलाती हैं? क्रियाएं कहलाती हैं। और इन सब क्रियाओं के साथ में जो कर्म किए जाते हैं उसको क्रिया कर्म कहा जाता है। माने जो आवश्यक कार्य किए जाते हैं उसी को क्रिया कर्म कहते हैं, और उन आवश्यक कार्यों को कृति कर्म भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं उसको? कृति कर्म। समझ आ रहा है? जैसे मान लो स्वाध्याय है, तो स्वाध्याय की क्रिया करने से पूर्व में कृति कर्म करना, ऐसा शास्त्रों में लिखा है। क्या कृति कर्म करना? स्वाध्याय करने से पहले श्रुत भक्ति पढ़ना और आचार्य भक्ति पढ़ना। स्वाध्याय होने के बाद में पुनः श्रुत भक्ति पढ़ करके उसका समापन करना। ये तीन हम जो भक्तियां पढ़ेंगे तीन बार, उसमें तीन कायोत्सर्ग होंगे, और उन तीन कायोत्सर्गों से पहले वह णमोकार मंत्र का मंगल पाठ अड्डाइज दीव दो समुद्देशु यह दंडक पढ़ा जाएगा। फिर उसके बाद में कायोत्सर्ग करके थोस्वामी हम जिणवरम ये चौबीस भगवान की स्तुति पढ़ी जाएगी, फिर श्रुत भक्ति पढ़ी जाएगी, तब जाकर के यह एक कृति कर्म कहलाएगा। ये समझ आ रहा है? फिर जब आपने आचार्य भक्ति पढ़ी तो फिर वही नमोकार मंत्र से पूरा दंडक पाठ पढ़ करके कायोत्सर्ग करके फिर थोस्सामियम जिनवरम पढ़ना है दूसरा, फिर उसके बाद में कृति कर्म कहलाया जब आपने पुनः आचार्य भक्ति पढ़ी। फिर जब समापन हो जाए तब पुनः इसी ढंग से श्रुत भक्ति पढ़ करके इसको समाप्त करना। इस तरह से तीन कृति कर्म कहलाते हैं। ऐसे कृति कर्म गिने जाते हैं दिन भर के, रात्रि भर के, चौबीस घंटे के कृति कर्म बताए गए हैं। उन कृति कर्मों को कर किया जाता है और जो उससे भी ज्यादा और बड़े नैमित्तिक कृति कर्म होते हैं, उन नैमित्तिक कृति कर्मों में जैसे भगवान का निर्वाण दिवस आता है, भगवान के और भी कोई panchkalyanak के दिवस आते हैं, किसी भी तरह से चतुर्मास की स्थापना होती है, निष्ठापना होती है, अनेक तरह के नंदीश्वर आदि पर्व आते हैं, इन सब में भी कृति कर्म किए जाते हैं। इन नैमित्तिक कृति कर्मों में विशेष रूप से शांति भक्ति भी अंत में पढ़ी जाती है। और शांति भक्ति पढ़ने का मतलब शांतिनाथ भगवान की भक्ति। किनकी भक्ति? माने आप कुछ भी नंदीश्वर की भक्ति करें, कोई भी आप निर्वाण महोत्सव की भक्ति करें, या कोई भी अन्य कोई तरह के पर्व जो नैमित्तिक आएंगे उनकी भक्ति करें, आपको यह शांति भक्ति अंत में अवश्य पढ़ना है। और उसके बाद में कहीं कहीं पर समाधि भक्ति भी पढ़ी जाती है, लेकिन शांति भक्ति भी नियामक रूप से पढ़ी जाती है। नंदीश्वर पर्व के कृति कर्मों में सिद्ध भक्ति आदि को लेकर के अंत में शांति भक्ति, समाधि भक्ति से उसका समापन किया जाता है। ये मुनियों के कृति कर्मों में शांति भक्ति का समावेश किया गया है। मुनि महाराज को भी शांतिनाथ भगवान की भक्ति करना आवश्यक बताया गया है। नंदीश्वर आदि के पर्वों में ये भक्ति विशेष रूप से और भी करने को कहा गया, ताकि वह कृति कर्म पूर्ण जो होता है वह भक्तियों को पढ़ करके, शांति भक्ति पढ़ करके ही वह पूर्ण किया जाता है। ऐसे पर्व आपके सामने आते हैं। जब चातुर्मास की स्थापना हुई थी तब भी आपने भक्ति पाठ सुना था, उसमें भी शांति भक्ति पढ़ी गई थी, और अब निष्ठापना होने का समय आ रहा है, तब भी आप लोगों को भक्ति पढ़ने का सौभाग्य मिलेगा। भले ही उस दिन आपके लिए दीपावली होगी, आप सुबह सुबह जल्दी जल्दी लड्डू खाने के इंतजार में होंगे, लेकिन वो लड्डू आप तभी खाना जब पहले यहाँ पर चातुर्मास की निष्ठापना की भक्तियां हो जाएं, तभी आप लोगों के लिए और कोई काम करना उचित होगा।
समझ आ रहा है? यह निर्वाण लाड़ू की भी निर्वाण भक्तियों में भी शांति भक्ति पढ़ी जाती है। और इस तरह से शांति भक्ति आगे आने वाले नंदीश्वर के दिवसों में आठ दिन आपको अतीव शांति, अतीव भक्ति का माहौल बनने वाला है। ये भी आपको अच्छे ढंग से ज्ञात हो चुका है। अभी भी कुछ लोगों को धारणा में वही रहता है कि पहले दिन तो आठ अर्घ चढ़ेंगे, दूसरे दिन सोलह चढ़ेंगे, तीसरे दिन बत्तीस चढ़ेंगे। महाराज केवल लास्ट के एक दिन ही जाकर के बस दुकान बंद करनी पड़ेगी, बाकी के दिन तो दुकान खुली रहेगी। दुकानदारी करने वाले लोगों को दुकान की बहुत चिंता है। समझ आ रहा है? पूछ रहे हैं महाराज कब से, कितने बजे से शुरू होकर के कितने बजे तक पूर्ण हो जाएगा। अब क्या करें, सब कुछ आपको बता दें? अगर बता देंगे तो आप डर भी सकते हो, और समझदार हो गए तो निडर भी हो सकते हो। समझ आ रहा है? ये ऐसा विधान नहीं है जिसमें आठ, सोलह, पच्चीस अर्घ चढ़ते हो, लास्ट में जाकर के कुछ ज्यादा अर्घ चढ़ जाते हो। ये विधान एक निश्चित क्रम से चलने वाला विधान है। पहले दिन पांच सौ चालीस अर्घ चढ़ते हैं। कितने? हाँ, सुन रहे हो? जहां तुम दूसरे विधानों में सेकंड लास्ट डेटों डे में पहुंचते होगे, वहां यहां से शुरुआत होती है। इसीलिए कह रहा था डरना मत। पांच सौ चालीस अर्घ पहले दिन चढ़ेंगे। समझ आ रहा है? क्योंकि पांच पूजाएं होंगी, एक सौ आठ आठ अर्घ हर एक पूजा में होंगे, पांच जिनालय की पांच पूजाएं। फिर आठ जिनालय जो बचे रह जाएंगे एक दिशा के, क्योंकि एक दिशा में तेरह जिनालय होते हैं, तो पांच जिनालय की एक बार एक दिन में और आठ जिनालय की दूसरे दिन में। एक सौ आठ में आठ का गुणा करो, आठ सौ चौसठ अर्घ दूसरे दिन चढ़ेंगे। समझ आ रहा है? फिर तीसरे दिन अब बढ़ेगा नहीं, यही क्रम चलेगा। तीसरे दिन फिर पांच पांच में एक सौ आठ का गुणा करो, पांच सौ चालीस। चौथे दिन आठ सौ चौसठ, पांचवें दिन पांच सौ चालीस, छठवें दिन आठ सौ चौसठ और सातवें दिन फिर पांच सौ चालीस और आठवें दिन फिर आठ सौ। ये क्रम इस महामह पूजा का है, ये आपको अच्छे ढंग से ध्यान में रख लेना है। समझ आ रहा है? अब आप कहोगे पांच सौ चालीस और आठ सौ चौसठ अर्घ महाराज कितने बजेंगे? बजेंगे कुछ भी नहीं, बजाना आपके ऊपर है। समझ आ रहा है? आप जितने बजाओगे उतने बजेंगे। अगर आप केवल शुद्ध विधान करना चाहोगे और उस विधान को यहां से समझना चाहोगे तो मैं आपसे कहता हूं, सुबह सात बजे आप भगवान के अभिषेक की क्रिया प्रारंभ करो, साढ़े दस बजे तक आपका विधान मैं पूरा करके दिखा दूंगा। बस बीच में आप अपने उपदेश मत देना।
समझ आ रहा है ना? हाँ हाँ, वो सब चीजें उसी ढंग से होना चाहिए जैसे हमने बताए, जैसे हम बताएं। समझ आ रहा है? पिछली बार वहां विजयनगर में हुआ था और जिस भैया ने कराया था वही भैया यहाँ आ रहा है, वो भी जैसे कहो वैसे ही, शॉर्ट में कहो शॉर्ट में, जल्दी कहो जल्दी, सब तरीके से कर लेता। तो मुझे वो अच्छा लगा, इसलिए यहाँ पे उसको बुलाया, तुम लोगों की दुकानदारी ध्यान रखते हुए। समझ आ रहा है ना कि पता पड़े कि भगवान की शांति धारा में ही तुम आधा घंटा खपाए जा रहे हो। तो ये सब काम, सब चीजें शॉर्ट में करके आधा घंटे में सब कुछ निपटा करके अपनी पहली पूजा भगवान की प्रारंभ करके और सीधा नंदीश्वर विधान अगर आप शुरू करोगे और उस विधान में अगर हम आपको थोड़ा समझाते भी चले जाएंगे तो वह विधान दो घंटे से ज्यादा का विधान नहीं है, क्योंकि उसमें सीधे सीधे अर्घ हैं, ज्यादा बड़े बड़े अर्घ नहीं है, सीधी सीधी लाइनें हैं, कहीं कहीं पर गाने को भी है, वह थोड़ा सा संगीत के लिए भी आपके लिए आवश्यक हो जाएगा। सब मिला करके आपके लिए साढ़े दस, बहुत ज्यादा नाचोगे कूदोगे थोड़ा सा भक्ति करोगे तो ग्यारह बज जाएगी। इतना तो चलता है ना ठंड के दिनों में, नहीं चलता? अगर नहीं चले तो फिर एक फरमान जारी कर लो, सब जैनों की दुकानें ग्यारह बजे के बाद खुलेंगी, सबको शांति मिल जाएगी। दिक्कत तो इसलिए होती ना, क्यों तू विधान में बैठा है कि नहीं? हाँ बैठा तो हूं, फिर दुकान दुकान तो वो जब तक पापा खोल लेंगे, हाँ, और जब तक ग्यारह बजे तक हम आ जाएंगे फिर दुकान चल जाएगी। तो बस तेरी दुकान खुल जाएगी तो फिर हम, हमारे घर में तो पापा है नहीं, कोई है नहीं, तो हम क्या करेंगे? दुकान तो खोल लेंगे, कह देंगे घर में तुम थोड़ा सा एक घंटे बाद बाद आ जाना, हम थोड़ा एक घंटे बाद आ जाएंगे, दुकान तो खुल जाएगी। तो दुकान क्यों खुल जाएगी? अगर बगल वाले की खुली है तो हमें भी दुकान तो खोलना है, और जब किसी की नहीं खुलेगी तो फिर किसी को कोई विकल्प नहीं होगा, क्योंकि एक दूसरे के देखने से ही विकल्प उत्पन्न होते हैं। समझ आ रहा है? तो ये सब व्यवस्था आपकी व्यवस्थाएं हैं, सामाजिक व्यवस्थाएं, आप जैसी बनाना चाहो वैसी बन जाएंगी। आपके लिए आराम से एक अर्घावली एक सौ आठ अर्घ की अगर आप लगातार चढ़ाओ तो दस से पंद्रह मिनट के बीच का टाइम लगता है। समझ आ रहा है? मान लो पांच सौ चालीस अर्घ चलाना माने पांच अर्घावली, आप समझ लो कितना लगेगा। पंद्रह मिनट भी मान के चलो तो कितने मिनट हुए? बस सवा घंटा। समझ आ रहा? तो टाइम उतना ही लगना है, बाकी का टाइम किसमें? वो सब आपके अपने संचालनों में, आपके अपने नाच गानों में लगेगा, वो आप जानो। मेरा टाइम तो इतना ही है।
समझ आ रहा है ना? हाँ, तो भक्ति भी कर लोगे तो आधा घंटा वो भी जोड़ लो तो भी पौने दो घंटे में सब हो जाएगा, दो घंटे में हो जाएगा। इसलिए आप अपना मन अच्छा बनाओ। जब यहाँ पर मन अच्छा बना करके आप आओगे तो आपको पता ही नहीं पड़ेगा कि इतनी बड़ी अर्घावली कैसे चढ़ गई। हम तो सोचते थे बहुत समय लगेगा, लेकिन वो आराम से हो जाता है। आ रहा है समझ में? हाँ, मन अच्छा बनाओ। कुछ अच्छा बने ना बने, क्या बनाना अच्छा? मन। मन इतना अच्छा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए कि अगर कोई आपसे पूछे क्यों नाम लिखा दिया कि नहीं, तो क्या बोलना? लिखा दिया। क्या बोलना? विधान में बैठना है कि नहीं? सोचेंगे, घर में पूछेंगे, अभी बातचीत चल रही है। ये नेगेटिव बातें नहीं करना। क्या बोलना? उत्साह के साथ में, मैंने तो नाम, मैं को तो विधान में बैठना है। ऐसी पॉजिटिव उमंगें अगर आपके अंदर उत्पन्न होंगी तो अपने आप इस विधान में रंगत आ जाएगी, रौनक आ जाएगी। और ये सब आने के लिए ही ये अष्टानिक पर्व, समझ आ रहा है, ये आपके सामने आता है। और ये सौभाग्य आपको मिल रहा है कि ऐसा विधान जो आपने पहले कभी किया ही नहीं, वो विधान आपके यहाँ होने जा रहा है। ये तो गारंटी से कहने के हो, पहले कभी किया ही नहीं, यूं तो नहीं कह सकता आगे नहीं कर पाओगे, है ना, क्योंकि वो आगे तो हो सकता है लेकिन अभी तक नहीं किया, इतना कहा जा सकता है। तो आप लोग अपने मन में ये देखें कि शांतिनाथ भगवान की अनुकंपा से, उनकी भक्ति से ही ये सारे कार्य अपने आप अच्छे ढंग से होते चले जाते हैं। इसलिए हर अनुष्ठान के बाद में शांति भक्ति भी पढ़ी जाती है। आप पूजा भी करते हो तो भी शांति भक्ति पढ़ते हो कि नहीं? शांतिनाथ मुख शशिउन आरी, शील गुण व्रत संयम धारी, पढ़ते हो ना? ये क्या है? ये शांति पाठ, ये शांति भक्ति है। समझ आ रहा है? ये उसी संस्कृत पाठ का हिंदी रूपांतरण है। शांति जिनम शशि निर्मल वक्त्रम शील गुण व्रत संयम पात्रम, ये उसी का यह रूपांतरण है। तो चाहे संस्कृत में पढ़ लो, चाहे हिंदी में पढ़ लो, ये भगवान की पूजाओं में भी शांति पाठ पढ़ा जाता है। और हर सभा के अंत में शांति पाठ पढ़कर के ही सभा का समापन किया जाता है। ओम अरहम परम शांति, ये मंत्र भी अगर आप पढ़ लेते हैं तो भी वह शांति पाठ कहलाता है। समझ आ रहा है? यह शांतिनाथ भगवान हर मंगल कार्य में विघ्नों की शांति के लिए स्मरण किए जाते हैं। बड़े बड़े panchkalyanak या विधान आदि होते हैं तो उनमें मंत्र जाप चलती रहती है शांतिनाथ भगवान के नाम की। सर्व विघ्न शांतिम गुरु गुरु असिया उषा नमः वाली जाप चलती रहती है। समझ आ रहा है? ऐसे शांतिनाथ भगवान की यह अद्भुत महिमा है जो शांतिनाथ भगवान अपने हर तीर्थंकरों के द्वारा, जो अलग अलग तीर्थंकरों के द्वारा धर्म प्रवाहित हुआ, उन तीर्थंकरों के धर्म के माध्यम से भी जो धर्म बढ़ा वो बढ़ा, लेकिन शांतिनाथ भगवान को हर तीर्थंकर के तीर्थ में स्मरण किया गया। ये शांतिनाथ भगवान की बड़ी महिमा है। भले ही महावीर भगवान का वर्धमान विधान करो, लेकिन अंत में शांति मंत्र तो आपको पढ़ना ही है। तो हर क्रिया में शांति पाठ पढ़ा जाता है, शांति विधान तो आप करते ही रहते हैं। इस तरह के अब ये शांति विधान करने की आदत भी डाल लो, जिसमें शांतिनाथ भगवान का जीवन चरित्र पूरा का पूरा पढ़ने को मिले और ऐसी मंगलकारी भावना हमारी बनती चली जाए, तो ये शांतिनाथ विधानों के माध्यम से भी आपके अंदर भगवान के गुणों में एक अनुराग करने का भाव उत्पन्न होता रहेगा और आप भगवान की भक्ति से जुड़े रहेंगे। जब भगवान की भक्ति होती है, शांतिनाथ भगवान के निमित्त से कोई भी कार्य होता है, तो अनेक प्रकार के उपद्रव अपने आप छूट जाते हैं। समझ आ रहा है? उपद्रव तो होते ही रहते हैं, उपसर्ग आदि भी समय समय पर होते ही रहते हैं। सुन रहे हो? कभी प्राकृतिक उपसर्ग होते हैं, प्रकृतिकृत उपसर्ग कहलाते हैं, कभी तिर्यंचकृत उपसर्ग होते हैं, कभी मनुष्यकृत उपसर्ग होते हैं और कभी देवकृत उपसर्ग होते हैं। समझ आ रहा है? लेकिन वो टल भी जाते हैं भगवान की भक्ति करते रहते रहने से। क्या समझ में आ रहा है, है ना? कल एक उपसर्ग टल गया, समझ आ रहा है? हाँ, आप लोगों को ज्ञात है कि नहीं? हाँ, एक तिर्यंचकृत उपसर्ग जैसा था, समझ आ रहा है? मनुष्यकृत नहीं, क्या था वो? हाँ, आहार करके लौट के आ रहे थे, बिल्कुल मंदिर के पास ही आने को हो गए, और गली में रास्ते में दो जो है सांड जो है एक दूसरे के सींगों में फंस करके एकदम से लड़ने को उद्यत हुए। जैसे ही सामने से आने को हुए तो हम जब सामने आ रहे थे तो वो अपने आप साइड हो गए। तो हमने सोचा भाई अच्छी बात है, जब अपने आप साइड दे रहा है माने अपन निकल जाते हैं। वो बिल्कुल बीच में से बिल्कुल किनारे पर हो गए, लड़ते लड़ते भी किनारे पर हो गए। उन्हें दिख गए कि हम मुनि महाराज आ रहे हैं और वो किनारे पर हो गए और किनारे पर वो अपनी सींगों में सींग टकराते रहे। तो अपन ने सोचा भाई चलो चुपचाप से रास्ते बगल से निकलते चलो। तो वो जैसे ही बगल से निकलते हुए आगे तो निकल गए, लेकिन पीछे से पता पड़ा कि उसमें एक काला था और एक सफेद था। तो एक जो है वो दूसरे को ढकेलता देते हुए, धक्का देते हुए बिल्कुल बहुत जम के पीछे से आने लगा और जो श्रावक चल रहे थे वो सब एकदम से इधर तितर बितर हो गए। तो वो आ रहा था ऐसे और उसी रास्ते पर उसी साइड में अपन चल रहे हैं, सब रास्ते पर लोग चल रहे हैं, समझ आ रहा है। एकदम से न जाने कैसे पीछे देखा और जैसे ही देखा कि वो इधर ही आ रहा है इसी साइड पे, तो अपन उस साइड हो गए और वो उधर उसको सांड, एक दूसरा सांड दूसरे को घसीटते हुए वो निकल गया। थोड़ा बहुत किसी श्रावक के लिए गिरना हुआ, ज्यादा किसी को नहीं लगी, थोड़ी बहुत, लेकिन वो एक बहुत बड़ा उपद्रव टल गया, क्योंकि उसके बीच में जो फंसता, जो उसकी चपेट में आता, उसके लिए कितनी भी चोट लग सकती थी। समझ आ रहा है? ऐसा होना भी ये सब क्या कहलाता है, ये तिर्यंचकृत उपसर्ग ये हो जाते हैं, बिना वजह के ये उपसर्ग हो जाते हैं। लेकिन कभी कभी अच्छे पुण्य कर्म के उदय से ये आराम से निकल भी जाते हैं, टल भी जाते हैं। और ये जो बिना वजह के उपद्रव होते हैं ये सब अपने पूर्वकृत कर्मों के उदय से होते हैं। इसलिए इन कर्मों के उदय में भी अगर इस तरह से हमारे अंदर उन कर्मों के फल दिखाई देते हैं तो उस कर्म फल से ये समझ में आ जाता है कि बड़ा कर्म था, हल्के में निकल गया। समझ आ रहा है? ये इस तरह की घटनाओं में आपके पुण्य कर्म ही आपके साथ में होते हैं और उसी के माध्यम से हम बड़ी बड़ी घटनाओं से भी बच पाते हैं। तो अनेक प्रकार के उपद्रवों से बचना भी शांतिनाथ भगवान की भक्ति से हो जाता है।
काव्य नंबर अठासी। श्री शांति नाम जगतो भवताप हारी,
श्री शांति नाम जगतो भवताप हारी।
श्री शांति संस्तुतिरिमाखिल सौख्यकारी,
श्री शांति संस्तुति माखिल सौख्यकारी।
श्री शांति पूजन मतीव विहंति पापम,
श्री शांति पूजन मतीव विहंति पाप।
मर्चा विधान विधिना श्रियमातनोति।
मर्चा विधान विधिना श्रियमातनोति।
जग जीवों के भव संकट को शांतिनाथ का नाम हरे, सकल सुखों को प्राप्त कराती शांतिनाथ संस्तुति अरे।
पाप बहुत से नष्ट स्वयं हो शांतिनाथ के पूजन से। वैभव श्री वह पाता जाता कर अर्चा विधान विधि से।
यह शांतिनाथ भगवान की संस्तुति का काव्य नंबर अट्ठासी है, जिसमें भव संकटनाशी ये भगवान शांतिनाथ की स्तुति कही गई है।
क्यों है ये भव संकटनाशी? संकट मोचन नाम तो आप लोगों ने सुना ही है। तीर्थंकर जिनेंद्र भगवान शांतिनाथ के लिए भी अगर हम भव संकट मोचक कहें तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि इसमें एक शब्द और लगा है, भव संकट। एक संकट होता है जो हमारे जीवन में कभी भी हमारे सामने आ जाता है और हम उस संकट को दूर करने के लिए कुछ ना कुछ उपाय करते हैं, परिश्रम करते हैं, किंतु संकटों से छुटकारा हमेशा के लिए नहीं मिल पाता, क्योंकि हम उस संकटों के नाश करने की जो जड़ है उस तक नहीं पहुंच पाते। संकट, आपत्ति, किसी भी तरह की उलझनें जो जीवन में आती हैं, ये सभी उलझनें हमारे अपने ही संयोगों के कारण से, पिछले जन्म के संयोगों के कारण से और उन संयोगों से उत्पन्न हुए कर्मों के फल से हमारे अंदर ये अनेक तरह की उलझनें, संकटें उत्पन्न होते हैं। व्यक्ति का जीवन जब सामाजिक रूप से चलता है तो वह अनेक प्रकार के संयोगों के साथ चलता है। बिना संयोग के तो कुछ बनता ही नहीं। समाज में है और समाज में समाज का संयोग न हो तो वो अच्छा नहीं लगता, अधूरा लगता है। एकाकी जीवन आदमी के लिए कष्टप्रद हो जाता है। संकट कभी-कभी हमारे जीवन में संयोगों के माध्यम से भी आते हैं और जब कभी हमारे जीवन में अनुकूल संयोग नहीं होते हैं तो भी संकट उत्पन्न हो जाते हैं। क्योंकि हम समाज में रहते हैं तो समाज के अंदर हर एक व्यक्ति का अपना मूल्य होता है। हर एक व्यक्ति के अंदर एक दूसरे के साथ जुड़ने की, एक दूसरे के साथ रहने की, एक दूसरे के साथ आयोजन मिल करके करने की एक चाहत होती है और इसी से एक अच्छी संगठित समाज का निर्माण होता है। इसलिए कुछ संयोग जो हमें निराकुल बनाते हैं और कुछ संयोग ऐसे भी होते हैं जिनके नहीं होने पर हम आकुल भी हो जाते हैं।
संयोग से समाज चलता है, संयोग से धर्म चलता है, संयोग से अनेक तरह के त्योहार मनाए जाते हैं, संयोग से ही उत्सव बनते हैं। और उन्हीं संयोगों में जब प्रतिकूलताएं हो जाती हैं, उन्हीं संयोगों में जब व्यवधान आने लग जाते हैं, तो वही हमारे लिए संकट भी बन जाते हैं। आप देखते हैं जब कोई त्योहार आता है तो अनेक तरह से लोग आपस में मिलते हैं, एक दूसरे के साथ बैठते हैं, एक दूसरे के हमदर्द भी बनते हैं। और इस तरह से जब कुछ होता है तो उन त्योहारों से जो खुशी उत्पन्न होती है वही हमारे लिए संकटों को दूर करने वाली हो जाती है। कभी-कभी उन्हीं त्योहारों पर जब कुछ आपस में लोगों के लिए कुछ ना कुछ लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, कुछ हो जाता है, तो वही त्योहार हमारे लिए फिर संकट भी बन जाता है। कुछ त्योहार ऐसे भी होते हैं जिनमें नियम से लड़ाई होना भी निश्चित होता है। ऐसे भी कोई त्योहार होते हैं? बताओ कौन से होते हैं? ए? होली का वास्तव में एक ऐसा ये अवसर आता है जब अक्सर गलियों में, सड़कों पर कुछ ना कुछ लोगों के लिए इस तरह से लड़ाई झगड़े का एक माहौल बन जाता है। उसके बिना होली होती नहीं। जब तक एक दूसरे से न मिले तो होली होती नहीं, और अगर मिल गए और लड़ाई हो गई तो फिर वो होली गाली में बदल गई, खराब हो गई। संयोग हमारे लिए सुख भी दे सकते हैं, संयोग हमारे लिए दुख भी दे सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि हम उन संयोगों के साथ में रहते हुए अपने पुण्य के साथ कितना अच्छी अनुकूलता उन संयोगों की बना पा रहे हैं, क्योंकि उन संयोगों में हमारा पुण्य भी बहुत बड़ा काम करता है। आपके पुण्य से ही आपके संयोग बनते हैं, लेकिन उन्हीं संयोगों में जब प्रतिकूलताएं आ जाती हैं तो उन प्रतिकूलताओं से जो संकट आते हैं, दुख आते हैं, उन्हें आप अपने पुण्य में कमी समझ करके समझें कि ये हमारे पुण्य की कमी के कारण से यही संयोग हमारे लिए दुख का कारण बन गया।
इसलिए जब तक यह जीव संसार में रहता है, इसके लिए अनेक तरह के संयोगों के माध्यम से दुख, संकट, चिंताएं, डर, आपत्तियां अनेक तरह की बनी रहती हैं, आती रहती हैं। न जाने कब कौन सा संकट कहाँ आ जाए, न जाने कब कौन सी आपत्ति के सामने हम अपने आप को घिरा हुआ महसूस करें। ये सब चीजें जो बाहर से हमारे संयोगों के कारण से चलती हैं, इनमें मुख्य भूमिका हमारे पूर्व कर्मों की भी रहती है और वर्तमान के भावों की भी रहती है। पूर्व कर्म के फल से अगर हमें किन्हीं संयोगों से दुख मिलता है तो हम वर्तमान के भावों को भी संभाल करके उन दुखों से उबर सकते हैं। और अगर हम उन भावों में जुट जाते हैं, जुड़ जाते हैं, तो फिर वह दुख हमारे लिए और भी बढ़ सकता है। इसलिए आचार्य कहते हैं, संकट मोचन जब ये नाम आपके सामने आए तो आप भगवान की तरफ देखते तो हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी विचार कर लिया करें कि ये संकट इस जन्म के लिए ही ना मिटे, हे भगवान जन्म जन्म में आने वाले सारे संकट मिट जाएं। आज अगर थोड़ा सा दुख हो गया, हमने उस दुख को दूर करने का कोई उपाय कर लिया, कल फिर दूसरा दुख सामने खड़ा है, फिर उपाय करेंगे, फिर दूसरा दुख आएगा, फिर उपाय करेंगे, ऐसे कब तक चलेगा? कभी कभी तो आदमी को थोड़ी सी राहत मिलने पर, राहत मिलने का मतलब थोड़ा सा उसे शांति मिलने पर, थोड़ा सा उसे अनुकूलताएं मिलने पर ये विचार अवश्य करना चाहिए कि ये संकट, जन्म जन्म के ये दुख, हे भगवान कभी ऐसा हो कि हम इन संकटों से हमेशा के लिए अपने आप को मुक्त कर पाएं। और ये तभी संभव होता है जब हम भव संकट को समझने की कोशिश करें। संकट को तो हम समझ लेते हैं, भव संकट नहीं समझ पाते। भव संकट क्या है? संसार ही हमारे लिए एक संकट बन जाता है, क्योंकि संसार में रहना इस जीव के लिए आवश्यक भी है, जरूरी भी है, लेकिन उस संसार में रहते हुए जब तक यह जीव संसार में रहता है, इसको संकट का सामना करना ही पड़ता है।
श्री jinvani जग कल्याणी जग जन मदतम मोहरी। जणमण हारी गढ़हर हारी जम जरा भव रोग हरी। तिथ्यराणं दिव्यझुणिं जो पड़ई सुणई मय्ये धारई। णाणं सौख मणंतं धरिय सासद मोख पदं पावै। सासद मोख पदं पावै।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री कंवरलाल जी महावीर प्रसाद जी पाटनी, मदनगंज, किशनगढ़, राजस्थान।